जम्मू कश्मीर के हार्ड हेटिंग वल्ले बास IPL 2020 की संसिनी खेज खोज जी हाँ हम बात कर रही है युवा क्रिकेटर अब्दुल समत की यदि आप अब्दुल समत के फैन है तो क्रिपया इस वीडियो को लाइक करे और इस वीडियो को अन तक देखे अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें फोर मोर अपडेट्स बात करते हैं अब्दुल समत के जन्म और परिवार के बारे में अब्दुल समत का जन्म 28 अक्टूबर 2001 को काला कोट जमु कश्मीर भारत में हुआ था उनके पिता का नाम मोहमद पारुख है जो एक फिजिकल एजुकेशन टीचर है उनकी मा का नाम फर्जाना कॉसर है समत के पिता एक पूर नैशनल बॉलीवाल खिलाडी है और उन्होंने जमु कश्मीर क्रिकेट क्लबों के लिए एक तेज दिनबास के रूप में कुछ सीनियर स्थर के क्रिकेट भी खेले है आई आगे बात करते हैं अब्दुल समत की एजुकेशन के बारे में उन्होंने अपनी स्कूली सिक्षा लॉरेंस पब्लिक स्कूल जमु से खी आई आगे बात करते हैं अब्दुल समत के क्रिकेट करियर के बारे में उन्होंने बहुत ही कम उम्र में क्रिकेट खेनला शुरू कर दिया था उनके मा चाहती थी कि वो इंजीनियर या डॉक्टर बने क्योंकि वह हैं एजुकेशन में भी अच्छे थे लेकिन उन्हें जल्द ही अपने बेटे की पोटेंशल का एहसास हुआ दूसरे उनके पिता ने हमेशा अपने बच्चों को स्पोर्ट्स रिलेटेट कुछ करने के लिए समर्थन दिया क्योंकि वे खुद एक खेल खेलाडी थे फिर उन्होंने मौलाना आजाद स्टेडियम कोचिंग सेंटर में दाखिन लिया और रंधीर सिंग मनहास और रमन थबलू के अंडर प्रसिक्षन शुरू किया फिर उन्होंने एज लेवल क्रिकेट में अपना नाम बनाया जैसा कि उन्हें वर्ष 2012 में अंडर 14 के ट्राइल के बाद चुना गया जल्दी उन्होंने राज्य की अंडर 16 टीम में जगा बनाई और फिर अंडर 19 जैन के क्रिकेट टीम के लिए खेलना शुरू किया बहें अंडर 19 स्थर पर अच्छा प्रदर्शन कर रहे थे लेकिन 2018 में ट्राइल मैचों में उनका प्रदर्शन आसाधारन था क्योंकि इर्फान पठान जमो कश्मीर क्रिकेट टीम के मेंटर थे फिर उन्होंने अब्दुल समत को सीनियर जैन के क्रिकेट टीम खेलने की अनूमती दे दी 21 फरवरी 2019 को उन्होंने नागलिन के खिलाफ जमो कश्मीर के लिए अपना T20 डेब्यू किया उन्होंने 51 गेंदो पर नाबाद 76 रन बनाए जिसमें 8 चौके और 3 चके शामिल थे साथ ही उन्होंने उस मैच में एक विकेट भी लिया था बाद में 27 सितंबर 2019 को अब्दुल समद ने विजे हजारे ट्रॉफी में राजिस्थान के खिलाफ खेल कर अपने लिस्ट एक रिकेट करियर की शुरुवात की उन्होंने इस मैच में 7 रन बनाए उन्होंने 8 ओवर फेके और इस मैच में एक विकेट लिया उसी वर्ष डिसंबर में उन्होंने रणजी ट्रॉफी में उत्राखंड के खिलाफ जम्मो कश्मीर के लिए प्रथम शेडी में पदापन किया उन्होंने मैच में कुल 61 रन बनाए जिसमें दूसरी पारी के 60 रन भी शामिल थे आईया के बात करते हैं अब्दुल समद के आईपिल क्रिकेट करियर के बारे में अब्दुल समद उन 6 खिलाडियों में से एक थे जिनने आईपिल 2020 के लिए निलामी में पहले ट्राइल के लिए बुलाया गया था अन्ने पांच खिलाडियों के सूची में उमर नजीर मीर, शुबम खजूरिया, मन्जूर डार, शुबम सिंग पुंडीर और मुझत्पा यूसुफ शामिल है उन्होंने रاجस्थान रॉयल्स, मुंबई इंडियन और सुन्राइजर्स हैदराबाद के लिए चैन पारीक्षनों में भाग लिया उनके अनुसार MI के लिए उनका टॉयल अच्छा नहीं रहा लेकिन उन्होंने राजिस्थान रॉयल्स और सन्राइजर्स हैदराबाद द्वारा आयोजित अन्य ट्राइल्स में वास्तव में अच्छा प्रदर्शन किया 2020 के IPL टूर्णामेंट से पहले निलामी में सन्राइजर्स हैदराबाद ने अब्दुल समत को उनके अपने बेस प्राइस 20 लाक में खरीदा उन्होंने दिल्ली कैपिटल के खिलाफ 29 सितमब 2020 को IPL की शुरुवात की उन्होंने मैच में 7 गेंदों पर 12 रन बनाए जिनमें एक छक्का और एक चौका शामिल था आईए आगे बात करते हैं अब्दुल समत के पोस्नल स्टाट्स के बारे में अब्दुल समत के हाइट 5 by 10 है अब्दुल समत का वेट 68 किलो है उनका बॉडी मेजरमेंट चेस 38 इंचिस वेस 30 इंचिस पाइसेप्स 13 इंचिस और अब्दुल समत के काले बाल और काली आखे है चलिया के चच्चा करते हैं अब्दुल समत के फेवरेट्स और प्रेफरेंसिस के बारे में फेवरेट आक्टर सलमान खान फेवरेट गेम फीफा गेम और पीएसे 4 हॉबीज, सिंगिंग और फुटबॉल फेवरेट क्रिकेटर, एमेज़ोनी, इर्फान पठान, फेवरेट फूड, तंदूरी चिकेट अब्दुल समत नेट वर्ट अब्दुल समत की अनुमानित कमाई 2020 तक 40 लाग है सम लेसर नोन फैक्ट्स अबाउट अब्दुल समत क्या अब्दुल समत धुम्रपान करते हैं? नहीं क्या अब्दुल समत शराब पीते हैं? नहीं वहें एक हार्ड एटिंग बल्ले बाज है जो पार्ट टाइंग गेन बाज के रूप में स्पिन बॉल करते हैं वहें अच्छे सिंगर भी है अब्दुल समत जमू और कश्मीर का एक मात्र चौथा खिलाडी है जिसे अब तक किसी भी IPL फ्रेंचाइजी दुआरा चुना गया है उन्होंने 2019-2020 रंजी ट्रॉफी में सबसे अधिक 36 छक्के लगाए तो यह थी अब्दुल समत की लाइफ से जोड़े कुछ बाते आपको यह वीडियो कैसी लगी हमें कॉमें सेक्शन में जरूर बताए साथ ही इसी अमेजिंग वीडियो के लिए सब्सक्राइब करिए टोपोफीड एंटर्टेंवेंट को